कार में बैठने का आपका पोस्चर कैसा हो? जब आप कार में बैठते हैं सो कार की सीट्स कोई बहुत अर्गोनॉमिकली डिजाइन नहीं होती, ये बात आपको समझनी चाहिए, क्योंकि car is a luxury product और कंपनीज आपकी बॉडी के हिसाब से जो आपको कंफर्टेबल लग रहा है वैसी सी सीट आपको देना चाहती है। अगर वो आपको स्पेशल कर्व्स देंगे, आपको एक पर्टिकुलर एंगल पे बिठाएंगे, तो उनकी प्रोडक्ट सेल कम हो सकती है। सो, ऐसे में आपको अपनी car seat को अपनी ज़रूरत के हिसाब से मॉडिफाई करना चाहिए। इसमें पहला पॉइंट है कि car seat हाइट कैसी हो। अगर आपकी car seat एडजस्टेबल है तो I would say the higher the better. पर यह हो कैसे? पहले अपने दोनों पैरों से क्लच और ब्रेक को पूरी तरह पुश कर दीजिए, आखिरी कोने तक पुश करिए और फिर कार की सीट को जितना ऊपर कर सकते हैं उतना ऊपर कर दीजिए। जिन लोगों की car seat एडजस्टेबल नहीं है वो लोग दोनों पैडल्स को प्रेस करिए और उसके बाद चेक करिए आप कितनी हाइट ऊपर ले सकते हैं। स्टीयरिंग की हेल्प से बॉडी को थोड़ा सा लेफ्ट करिए एंड you will realise कि आपको शायद दो इंच की स्पेस या डेढ़ इंच की स्पेस आप हिप्स के नीचे बना पा रहे हैं, तो उतने एरिया में आप एक कुशन लगा दीजिए। दूसरा पॉइंट, आपको बैकरेस्ट जो है कार में यूज करना चाहिए कि नहीं? सो, आपकी कार की सीट का एंगल लगभग 105 डिग्री होना चाहिए जब आप गाड़ी चला रहे हैं। सो, ये 105 डिग्री का एंगल अगर बहुत सीधा रख के बैठेंगे 90 डिग्रीज पे तो कमर के डिस्क पे जोर बहुत पड़ता है, और ख़ास करके तब जब आपकी कार किसी गड्ढे में से निकल रही हो तो उसकी वजह से डिस्क बहुत तेज़ी से दबती है और खुलती है। तो बेहतर यह है कि आपकी car seat 105 डिग्री पे पीछे की तरफ झुकी हुई हो, और पीछे झुकी हुई सीट के साथ आपको बैकरेस्ट जनरली नहीं लगाना चाहिए। आप एक टाल लीजिए, उसको मल्टीपल फोल्ड करके अपनी कमर के पीछे सेट कर लीजिए। हर किसी का कमर का कर्वेचर अलग-अलग साइज का होता है। कोई छः फुट का है तो उसका कमर का कर्वेचर थोड़ा लंबा होगा, किसी की हाइट अगर चार फुट है तो उसका कर्वेचर डेफिनेटली छोटा होगा। फीमेल्स का कमर का कर्वेचर डीप हो सकता है, जबकि मेल्स का कमर का कर्वेचर की डेप्थ कम हो सकती है। सो बेहतर तरीका यह है कि आप अपने टाल की थिकनेस को मल्टीपल डेज तक एडजस्ट करते रहिए। पहले ही दिन सेटिंग मिल जाएगी जरूरी नहीं है, दो बार, चार बार, पांच बार अलग-अलग सेटिंग बिठा के आपको एग्जैक्ट कर्वेचर आपकी स्पाइन के हिसाब से, आपको एग्जैक्ट थिकनेस आपकी कमर के पीछे कितनी चाहिए वो पता लग जाएगा। और फिर उस थिकनेस के हिसाब से या तो आप कोई कुशन तैयार करवा सकते हैं या फिर उन्हीं टाल्स को आप एक दुपट्टे की हेल्प से कार की सीट के साथ बांध दीजिए या किसी बेल्ट के हाथ से।
या किसी बेल्ट की मदद से वहां बांध दीजिए। ऐसा करने से आपकी कमर को जो ऑप्टिमल सपोर्ट चाहिए वो आप खुद ही अपने लिए डिजाइन कर लेंगे। अगला पॉइंट जो आपको ध्यान रखना है वो है कि आपका डिस्टेंस स्टीयरिंग के साथ कितना हो। सो पेडल्स को दोनों को पुश करने के बाद आप सीट को जितना पीछे कर सकते हो उतना अच्छा, और उसके साथ आपका हाथ स्टीयरिंग पे आराम से पहुंच जाए और आपकी एल्बो दरवाजे में जो आर्म रेस्ट बना होता है उस पर रखी रहे, तो ये सबसे अच्छा पोस्चर है ड्राइव करने का। ध्यान ये रखना है कि एल्बो को दरवाजे तक पहुंचाने के लिए आपको कंधे को आगे पुश नहीं करना है। शोल्डर अपनी जगह पे आपने पीछे होल्ड किया हुआ है और फिर आपकी एल्बो रेस्ट कर रही है और हाथ स्टीयरिंग व्हील पे है।